halvai style kurkuri aur khasta mathri बनाएंगे आज हम घर पर। तो इसके लिए हमने एक केजी मैदा लिया है, उसमें थोड़ा सा मंगरेल ऐड करेंगे और थोड़ा सा अजवाइन और स्वाद के अनुसार हम इसमें लेंगे नमक। अगर आपको मठरी में मेथी पसंद है तो आप कसूरी मेथी ऐड कर सकते हैं, मुझे नहीं पसंद है इसीलिए मैं नहीं डालूंगी। और इसमें डालना है सौ ग्राम के करीब ऑयल, ये रिफाइन है। तो इसको अच्छा से देखिए मैं किस तरह से मिक्स कर रही हूँ, इस तरह से मसल मसल करके इसको अच्छा से मिक्स कर लेना है। इसको मोयन लगाना भी बोलते हैं। तो देखिए इस तरह से जब बंध जाए लड्डू की तरह तो आप सोच लीजिए कि ये तैयार हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी का फुहारा देंगे इस तरह से, और फिर इसको आटे को सानना नहीं है, सिर्फ सारे आटे को इस तरह से कलेक्ट करना है, इकट्ठा करते जाना है पानी का फुहारा दे करके। तो आप ध्यान से देखिएगा मैं किस तरह से कर रही हूँ, आपको भी इसी तरह से करना है। इसको जैसे रोटी का आटा वगैरह लगाते हैं उस तरह से आटा नहीं लगाना है, मसल मसल करके इस तरह से इसको कलेक्ट करते जाना है और इस तरह से ये इकट्ठा होता चला जाएगा। और इस तरह से इकट्ठा कर लेना है और इसको अब हम ढक देंगे दस मिनट के लिए। तो इस तरह से हम ढक दिए हैं। दस मिनट बाद अब देखेंगे तो देखिए थोड़ा सा आटा सेट हो जाता है। अब इसको अच्छे से नीड कर लेंगे इस तरह से, हल्के हाथों से ही इसको इकट्ठा करना है, बस इतना ही करना है। और इसका छोटा छोटा बॉल्स बना लेना है। अगर आप बड़ा बनाना चाहते हैं तो बड़ा भी बना सकते हैं, मीडियम बनाना चाहते हैं मीडियम भी बना सकते हैं, जैसा आप चाहें इसका आकार वैसा दे सकते हैं, छोटा बड़ा। तो देखिए मैं ना छोटा ना बड़ा मीडियम साइज का बना रही हूँ। तो इस तरह से इसको बेलना है। आप चाहें तो बेलें या नहीं तो इसे मोटा मोटा हाथ से भी ऐसे चिपका करके बना सकते हैं, फैला करके। और इस तरह से छोटा छोटा भी बन सकता है।
जितना छोटा चाहें उतना छोटा भी बना सकते हैं। तो ऑयल को ज़्यादा हीट नहीं रखना है, मीडियम हीट ऑयल होना चाहिए। और फिर उसमें हम डालते जाएंगे। फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और इस तरह से सारे मठरी को जितना आ सकता है तेल में उतना डाल देंगे। अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और ये रेसिपी अगर अच्छी लगेगी तो लाइक कर लीजिएगा और इंस्टाग्राम पर पेज को फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए अब इसको उलटते पलटते हम बना लेंगे। इसको सुनहरा करना है। जब ये सुनहरा रंग का हो जाएगा तब इसको हम बाहर निकाल लेंगे। तो देखिए इस तरह से कलर बिल्कुल इसी तरह का होना चाहिए। ये अच्छा कलर इसका आ चुका है। अब हम इसको निकाल लेते हैं और फटाफट से जो बाकी का है उसको भी इस तरह से फ्राई कर लेते हैं। तो इसमें कुछ मैंने छोटा, कुछ मोटा, कुछ बड़ा, हर एक शेप का बना रखा है। तो इस तरह से उलटते पलटते इसको फ्राई करते जाएंगे। जब शाम की चाय हो और मट्ठी साथ में ना हो तो अच्छा नहीं लगता है। चाय के साथ तो सबको कुछ नमकीन चाहिए ही चाहिए, इसीलिए मैं हमेशा मट्ठी या नमक पारे हमेशा बना कर के रखती हूँ। चाय के साथ तो चाहिए ही, बच्चों को भी बड़ों को भी। तो चलिए आप भी बना लीजिए। तो लीजिए हमारी मट्ठी तो तैयार है आपके लिए। एक बार इस तरीके से आप मट्ठी बना करके और कैसा बना आपका मट्ठी हमें कमेंट कर कर बताइएगा कि आपका इस तरह से क्रंची बना था या नहीं बना था, वो भी बताइएगा। मेरे चैनल पे और कौन सी रेसिपी आपको चाहिए वो कमेंट कर सकते हैं, मैं वो रेसिपी आपके लिए ज़रूर लाऊंगी। तो लीजिए एंजॉय कीजिए और मैं मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में एक नई और मज़ेदार सी रेसिपी के साथ में। तो देखिए मैंने थोड़ा सा नमक पारे भी बनाया था। Bye bye.